दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सभी लोग को बताने वाला हूं, यदि आप NBFC एप्लीकेशन का नहीं रिपेमेंट करते हैं तो आपके साथ क्या-क्या कदम उठाया जा सकता है। काफी सारा मैसेज यहां पर आपको देखने के लिए मिल रहा है कि यदि आप नहीं रिपेमेंट करते हैं तो आपके साथ ये कर देंगे, आपके घर पर एजेंट विजिट करेगा, उसके बाद भी आप पैसा नहीं देते हैं। कितना लोग ये बोलते हैं कि हमारे घर पर दो-दो बार एजेंट आ चुका है, उसके बाद भी हम पैसा देने के लिए सक्षम नहीं है, तो वो एजेंट हमको बोल गया है कि आप पैसा नहीं चुकाइएगा तो आप पर लीगल कार्रवाई लिया जाएगा, मतलब कि आप पर लीगल एक्शन लिया जाएगा। तो क्या वाकई में ये लीगल एक्शन पॉसिबल है या नहीं पॉसिबल है? तो चलिए जानते हैं हम लोग आपके साथ। तो आपको ये करना है, इस वीडियो को पूरा कंप्लीट तक वॉच करना है, साथ ही साथ चैनल को भी आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिए। यदि चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किए तो इस चैनल को जरूर ही सब्सक्राइब कीजिए और मतलब कि नोटिफिकेशन को भी आप ऑन कर लीजिएगा ताकि कोई भी नया वीडियो हम डालें तो अप टू डेट आप पर मिले, भाई जल्दी मिल जाए आपको। तो चलिए हम यहाँ पर बात करते हैं, मेन मुद्दा पर बात करते हैं कि यदि आप नहीं रिपेमेंट करते हैं तो आपके साथ क्या-क्या हो सकता है और आपके साथ क्या-क्या कदम उठाया जा सकता है और फ्यूचर में आपके साथ क्या-क्या हो सकता है। तो देखिए, NBFC एप्लीकेशन से तो हर कोई लोन ले लेता है, तो दिक्कत तब आ जाती है ना, उसमें ये चीज हो जाती है कि आप पैसा नहीं चुका पाते हैं तो पर डे का ये लोग का जो ड्यूज रहता है, इंटरेस्ट फाइन रहता है, वो पर डे का लगते जाता है, तो उसमें पॉसिबल नहीं होता है ताकि चुकाना। यहाँ पर ये चीज देखने के लिए मिलती है भाई साहब कि आपने चार हजार का लोन लिया है, चाहे आठ हजार का लोन लिया है, चाहे दस हजार का लोन लिया है, आप उतना पैसा चुकाने में सक्षम नहीं है, तो ये लोग पर डे मतलब कि सौ सौ रुपया, डेढ़ डेढ़ सौ रुपया मतलब कि ये लोग फाइन जोड़ते जाते हैं। तो प्लस पॉइंट ये मतलब कि रहती है कि, कि नहीं चुकाएंगे तो एक्चुअली में क्या होगा। उसके बाद मतलब कि आप लोग ये पूछते हैं कि भाई साहब हमको फ्यूचर में लोन भी नहीं चाहिए, चाहे कितना लोग बोलते हैं कि फ्यूचर में हमको लोन चाहिए तो क्या सिविल स्कोर सुधर जाएगी, उसके बाद हमको लोन मिलेगी। तो आपको क्या-क्या मतलब कि जानकारी रखना चाहिए और आपको क्या-क्या स्टेप उठाना चाहिए, वही चीज हम आज सबको बताने वाले हैं। तो कोई भी NBFC एप्लीकेशन से लोन ले लिए, मान लीजिए mpocket से लिए, चाहे रिंग एप्लीकेशन से लिए, चाहे किस्त एप्लीकेशन से लिए, कोई भी एप्लीकेशन जो भी आपको प्ले स्टोर पर नजर आ रहा है, कोई भी NBFC एप्लीकेशन से लोन ले लिए हैं, तो जाहिर सी बात है भाई कि मतलब कि आप नहीं चुकाएंगे तो कॉल मैसेज आएगा, कितना मतलब कि सब पर कॉल मैसेज, वो तो आपको झेलना पड़ेगा। वो तो लाजमी मतलब की बात है कि यदि आप पैसा नहीं चुकाते तो कॉल मैसेज तो आएगा ही आएगा। यदि आप ही मतलब कि सोचिए कि आपका पैसा दोस्त ले लिया है और वो पैसा दे नहीं रहा है, यदि आप कॉल करें तो दे नहीं रहा है, तो आप उसको अलग अलग लैंग्वेज में आप बोलिएगा, उसके बाद उसको अलग अलग भाषा में समझाइएगा कि पैसा नहीं दोगे तो ये कर देंगे, वो कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। तो मेन मुद्दा है भाई साहब कि पैसा निकलवाना। जो NBFC एप्लीकेशन काम कर रही है सेम वैसे ही भाई कि पैसा निकलवाना। यदि आप पैसा दे देते हैं तो मामला यहाँ पर रफा दफा हो जाता है, यदि आप पैसा नहीं देते हैं तो यहाँ पर मतलब कि संकोच हो जाती है कि मतलब कि एक्चुअली में हमारे साथ हो क्या रहा है और होने वाला क्या है, क्योंकि इतना कॉल मतलब कि रोज आप पर आता जाता है, आता जाता है, तो उसमें काफी ज्यादा टेंशन हो जाती है। बहुत सारे लोगों को टेंशन हो जाती है कि भाई हम पैसा नहीं देंगे तो क्या होगा और जेल हो जाएगी, पुलिस कंप्लेन हो जाएगी। बहुत सारा मतलब कि आपके दिमाग में सवाल घूमते रहते हैं और आप कोई कोई वीडियो पर जा जाकर कमेंट करते हैं और उसके बाद हमारे वीडियो पर कमेंट करते हैं और उसके बाद मतलब इंस्टाग्राम पर भी आप हमसे कांटेक्ट करते हैं, जुड़ते हैं। तो कितना लोगों का ये सवाल आया कि हमारा कोई भी पहले का जो वीडियो देखेंगे, हमारे यूट्यूब चैनल पर पहले के वीडियो देखिएगा तो उस पर बात विचार करने से रिलेटेड वीडियो आता था। जो भी हम वीडियो बनाते थे, हम लोगों से बात करते थे, वो वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पर डालते थे, जो 28 मिनट की वीडियो रहता था या एक एक घंटा का, डेढ़ डेढ़ घंटा का वीडियो रहता था। तो वहां पर लोगों का ये मैसेज आना स्टार्ट हो गया कि आप इतना बड़ा बड़ा वीडियो मत बनाइए, हमको कुछ समझ में नहीं आता है, आप एक काम कीजिए, छोटा सेपरेट वीडियो आप बनाइए, उससे क्या होगा कि ज्यादा हेल्पफुल रहेगा और हम मतलब कि ज्यादा जान पाएंगे। तो विचार इस पर किए काफी ज्यादा, तो बोले ठीक है भाई, मतलब कि जो आप बोले वही हम काम करते हैं। तो आपको घबराने वाली ये बात नहीं है कि अब हमारे चैनल पर जो मेन चैनल पर है बात विचार वाला वीडियो नहीं आ रही है। तो बात हम लोगों से करते हैं, लेकिन जो लोन हेल्प नहीं, लोन हंड्रेड परसेंट जो चैनल है, लोन फ्री हंड्रेड परसेंट जो चैनल है, चाहे zippernews चैनल है, उस चैनल पर जाकर देखिएगा तो उस पर सारा चीज आपको वीडियो नजर आएगा, बाकी तो और कुछ नहीं। देखिए आपको और चीज बता देना चाहता हूं कि यदि इसका नहीं रिपेमेंट कीजिएगा तो क्या होगा। जो जिस पर भाई मुद्दा यहाँ पर छेड़ा है उस पर तो क्यों ना भाई बात यहाँ पर हो जाए। यदि आप नहीं रिपेमेंट करते हैं तो आपका सिबिल स्कोर खराब होगा। आपको सोचने वाली बात है कि आपको सबसे पहले लोन कैसे मिला है। आपको लोन मिला है सिबिल स्कोर पर, वहां पर देखा गया है कि आपका सिबिल स्कोर अच्छा है तो ही आपको लोन मिला है, ऐसे तो आपको लोन तो नहीं दे दिया है ना। कोई भी कंपनी, यदि आप कोई भी कंपनी से लोन लेने जाते हैं, चाहे बैंक में जाते हैं लोन लेने के लिए, तो आपका रिपुटेशन देखा जाता है। रिपुटेशन के मतलब क्रेडिट, क्रेडिट स्कोर, आप कितना कमा रहे हैं, क्या कर रहे हैं। देखिए जितना ज्यादा आप इनकम करेंगे उस हिसाब से आपको पैसा मिलेगा।
चाहे जितना आपका इनकम है उस हिसाब से आप पैसा लीजिएगा, उस हिसाब से आपका जरूरत मतलब कि रहेगा भाई साहब। तो कहने का मतलब ये है कि आपके सिबिल स्कोर पर ये लोग लोन दिए हैं, तो खराब करेंगे तो सिबिल स्कोर है, ना कि जिनके मन में डाउट रहता है लीगल एक्शन ये वो, तो यहाँ पर लीगल एक्शन का तो सवाल ही नहीं उठता है भाई साहब। आपको बता देना चाहता हूँ, सबसे पहले ये समझिए ना कि ये लोन सिक्योर है कि अनसिक्योर लोन है। सबसे पहले ये बात समझने वाली, गौर करने वाली बात है कि सिक्योर लोन है कि अनसिक्योर लोन है। तो ये हंड्रेड परसेंट अनसिक्योर लोन है। सबसे पहले कैसे अनसिक्योर लोन है? सिक्योर लोन कोई भी देता है तो ऐसे आपको लोन मिलता नहीं है। कोई भी आप यदि सिक्योर लोन लेते हैं तो बैंक से आप जाकर लोन लेते हैं, सिक्योर लोन आपको भली भांति पता है। और बाकी जो ये मतलब कि एप्लीकेशन है, ये NBFC एप्लीकेशन है, ये हंड्रेड परसेंट अनसिक्योर लोन देती है। काफी सारे लोगों को अनसिक्योर लोन देती है। तो अनसिक्योर लोन में क्या होता है ना कि आप पैसा नहीं चुकाइएगा तो सिबिल स्कोर केवल खराब होगा आपका, ना कि आप पर मतलब क्या होगा कि लीगल एक्शन लिया जाएगा। ऐसा वैसा कोई भी अभी तक आरबीआई के गाइडलाइन नहीं है। यदि आरबीआई के गाइडलाइन निकलता है कि आप पैसा नहीं चुकाते हैं तो जरूरी भाई हम वीडियो बनाने का काम करेंगे और आपको बताने का काम करेंगे कि भाई आरबीआई का गाइडलाइन ऐसा निकल गया है कि आप पैसा नहीं चुकाइएगा तो मतलब कि क्या होगा कि आप पर लीगल एक्शन ले लिया जाएगा, मेन तौर पर लीगल एक्शन हो जाएगा भाई साहब। तो ये चीज लोग पूछते हैं, उसके बावजूद भी हम बोलते हैं कि किसी पर लीगल एक्शन नहीं होगा। उसके बावजूद ये लोग पूछते हैं कि आप हमको बता दीजिए कि घर पर पुलिस तो नहीं ना आएंगे। आप मेरे से बताइए कि पुलिस सरकारी है या प्राइवेट है, पुलिस लीगल काम करती है या इलीगल काम करती है। आप मेरे से केवल ये चीज आप आ, कमेंट सेक्शन में आप बता दीजिए कि पुलिस जो भी काम करती है वो मतलब कि आपके हित में काम करती है या आपके हित में नहीं रहकर काम करती है, आप बताइए। तो पुलिस का काम है भाई लीगल जो भी काम करना, लीगल काम करना, कानूनी कार्रवाई करना, जो लॉ है उसी के आधार पर काम करना, ना कि मनमर्जी करना। लेकिन कोई भी अभी तक कोई नियम नहीं है कि आप पर लीगल एक्शन लिया जा सकता है। तो पुलिस का तो भाई इन्वॉल्व इसमें नहीं होंगे ना, इन्वॉल्वमेंट तो कहीं से भी हमको तो दूर दूर तक यहाँ पर नजर नहीं आ रहा है कि आप पैसा नहीं देते हैं तो पुलिस मतलब कि आ, इस केस में जुड़ जाएगी और NBFC केस में जुड़ जाएगी और आपको जेल ले दिया जाएगा, आपको जेल पहुंचा दिया जाएगा और आपके साथ जो भी है धारा लगाकर जेल के अंदर बंद कर दिया जाएगा। जो देखिए क्या होता है ना कि इन लोगों का मैसेज ही वैसा टाइप का आता है। जीमेल पर मैसेज देखिएगा, लास्ट चेतावनी, वार्निंग, विजिट कर रहे हैं, पंद्रह दिन में विजिट कर रहे हैं, वैसा ही मैसेज हम पर। देखिए बात ऐसा है ना कि हम भी काफी सारा NBFC एप्लीकेशन से लोन लेकर रखे हैं और अभी तक हम पैसा नहीं दिए हैं, कोई भी NBFC एप्लीकेशन से लोन लिए हैं तो हमने अभी तक किसी NBFC एप्लीकेशन का पैसा नहीं दिया है। तो हम इसलिए हमको लोन लेने की जरूरत यहाँ पर पड़ गया। आप सभी लोग को बता देना चाहता हूं ताकि हम देख सके भाई कि हमारे साथ फ्यूचर में क्या-क्या हो सकता है। कितना सारे लोग बोलते हैं कि हमारे साथ ये हो गया, हमारे साथ वो हो गया, तो सोचे कि भाई हम भी NBFC एप्लीकेशन से लोन ले लेते हैं। जब तक देखिए, जब तक हम इसके बारे में डीपली नहीं जानेंगे कि एक्चुअली में हम नहीं पैसा चुकाते हैं तो हमारे साथ क्या होगा, तो कैसे हमको पता चलेगा कि भाई साहब आपके साथ क्या हो रहा है। कोई बोल, बोलेगा कि लीगल एक्शन होगा कि नहीं, कोई बोलेगा लीगल एक्शन नहीं होगा, तो यहाँ पर मतलब कि संकोच वाली बात हो जाएगी। तो सोचे कि भाई साहब कि हम भी इतना सारा एप्लीकेशन से लोन ले ले, जो जो प्ले स्टोर पर अवेलेबल एप्लीकेशन है सब में ट्राई किए, जो हमको पैसा दिया वो एप्लीकेशन से लोन हो गया और जो नहीं दिया वो एप्लीकेशन से लोन नहीं हुआ। तो कहने का मतलब ये है कि आप पैसा नहीं देते हैं तो क्या होता है, समझ गए मेरी बात। कहने का मेन मुद्दा ये चीज है, मेन मुद्दा ये चीज है कि आप पैसा नहीं देते तो क्या होता है। तो पैसा आप नहीं दीजिएगा तो आपका सिबिल स्कोर डाउन होगा, ना कि लीगल एक्शन हो जाएगा। जो आपके मन में डाउट है, आज हम डाउट क्लियर कर दिए। आप ही के कमेंट पर, आप ही के सवाल पर हम सोचे कि भाई सेपरेट अब वीडियो बनाया जाए और सेपरेट वीडियो बनाकर और डाला जाए। तो आप लोग बताइएगा कि ये डिसीजन सही रहा कि नहीं रहा, क्योंकि आप ही लोग कमेंट किए थे हमारे वीडियो पर, आप ही लोग कमेंट किए थे कि भाई अब जो मेन चैनल पर ये वीडियो डलता है इस पर आप मतलब कि मेन चैनल क्या आप देख रहे होंगे, आपको क्या पता मेन चैनल क्या है, आ, छोटा चैनल क्या है, सेकंड चैनल क्या है, थर्ड चैनल क्या है। लेकिन कमेंट आया तो सोचे भाई इसको गंभीर मुद्दा सोचे कि हाँ भाई ये हो सकता है कि लंबा लंबा वीडियो होने के कारण आप लोग वीडियो पूरा कंप्लीट देखते नहीं होंगे। चाहे आपको लगता होगा कि भाई इतना लंबा वीडियो है कौन देखे, कौन देखे भाई साहब, जिनको ज्यादा Harassment होता है वही लंबा वीडियो देखते होंगे, जिनके साथ नहीं होता वो नहीं देखते होंगे। तो चलिए वीडियो हाजिर हो गया, छोटा सा वीडियो, लेकिन लास्ट में यही चीज बोलना चाहेंगे, कुछ नहीं होगा, केवल सिबिल स्कोर खराब होगा, बाकी डरने वाली कोई भी बात नहीं है दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।